प्रिंट से जुड़ी शिखा सलारिया ने ये वीडियो ट्वीट करते हुए लिखा कि काशी में कुछ भी संभव है वहीं दिललन टॉप के पत्रकार अभिनव पांडे ने भी ये वीडियो बनारस का बताते हुए ट्वीट किया था लेकिन बाद में इसे डिलीट कर दिया पत्रकार संजेत्र पाथी भारत एक्सप्रेस के पत्रकार रजनिश कुमार समित कई पत्रकारों ने इसे बनारस का बताते हुए ट्वीट किया वीडियो की तफ्तीश करने के लिए ओल्ट न्यूज ने वीडियो में दिखने वाली जगहों को गौर से देखा हमें एक फ्रे कुछ मीडिया आउटलेट्स ने भी इस घटना को कवर करते हुए आर्टिकल्स पब्लिश के थे जिसमें इसे रिशिकेश का बताया गया है यानि रिशिकेश में सांड की सवारी कर रहे एक लड़के का वीडियो पत्रकारों ने बनारस का बताते हुए चलाया झाल झाल